Hello friends and a warm welcome to Wrishalis Kitchen. गर्मियाँ भी आ रही है और Holi भी आ रही है, तो ऐसे मौके पे कुछ तो ठंडा पीने का सबका मन करता है। तो दोस्तों ऐसे ही ठंडी ठंडी ड्रिंक आज हम बनाएंगे जो पानों से बनाने वाले हैं, उसे कहेंगे PAN SHOTS. तो PAN SHOTS बनाने के लिए हम यहाँ पे कलकत्ता पान यूज़ करने वाले हैं और यहाँ पे मेरे पास कलकत्ते पान का बेल है, तो मैं इसी में से पत्ते निकाल के यूज़ करूँगी, पर आप बाहर से भी इसे ला सकते हो। कलकत्ता पान जो होता है ये ऐसा थोड़ा डार्क ग्रीन रहता है और इसकी पत्तियों का शेप भी थोड़ा अलग रहता है, हार्ट शेप की पत्तियाँ रहती है इसकी और इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, तो हम इसी को यूज़ करेंगे। तो देखते हैं इसे कैसे बनाना है। दोस्तों ये रेसिपी बनाना बहुत इजी है और कोई भी इसे बना सकता है। और ये, इसमें जो INGREDIENTS यूज़ होने वाले ये सारे बहुत ठंडक देने वाले हैं, तो सच्ची में ये COOLINGDRINK है, बॉडी के लिए कूल रहने वाली है। तो देखिए यहाँ पे मैंने दो टाइप के पत्ते दिखाए हैं। ये जो कलकत्ता पान है ये मैंने जो हार्वेस्ट किया हुआ है वो बेल से वो है। और दोस्तों इन्हें मैंने अच्छे से साफ़ किया हुआ है और पानी में रखा है। और हम यहाँ पे दूसरे टाइप के पत्ते भी देखेंगे। ये मैंने बाज़ार से लाए हुए, ये लंबे लंबे पत्ते हैं, ये भी अच्छे हैं, ये भी यूज़ किया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, बट ये यूज़ करोगे तो एक हाथ पत्ता ज़्यादा यूज़ कर लेना क्योंकि ये थोड़ा सा फ्लेवर में कम होता है। फिर दोस्तों मैंने यहाँ पे Gulkand लिया है, ये मैंने घर पे बनाया हुआ Gulkand है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप गुलाब की पंखुड़ियाँ भी ले सकते हो, बट याद रखिए ये भी अच्छे से घर पे सुखाई हुई रहनी चाहिए और अच्छी पंखुड़ियाँ रहनी चाहिए। ये तो डेकोरेशन के लिए है, सौंफ की जो गोलियाँ मिलती है वो। फिर हमारी जो सौंफ है बारीक वाली वो मैंने ली है और tuti Fruti ली है, ये भी ऑप्शनल है, आपको चाहिए तो यूज़ कीजिए, नहीं यूज़ किया तो भी चलेगा। तो दोस्तों देखिए बहुत इजी है, बहुत कम INGREDIENTS में सब बनने वाला है। और दो INGREDIENTS लगने वाले वो है vanilla icecream के दो Scoops और दूध। तो ये दो INGREDIENTS और इसमें ऐड होने वाले हैं बस, और इसके अलावा कुछ भी नहीं। तो हम ये आइसक्रीम अब थोड़ा साइड में रख देते हैं और यहाँ पे मैं मिक्सी रखती हूँ, आपको दिखाती हूँ कि इसमें अब क्या-क्या INGREDIENTS पहले जाएंगे और ग्राइंड हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम लेंगे ये पान। तो पान लेते वक्त इनको अच्छे से धोना है, साफ़ करना है और इनके जो बीच में का ये जो डंडा है वो निकाल देना है, फिर टेयर करके इसे यूज़ करना है। तो हम यहाँ पे लगभग पाँच से छः पान यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि ये पान की साइज़ छोटी है इसलिए पाँच से छः। अगर बड़ी रहेगी तो आप चार पान भी यूज़ कर सकते हो। और अगर वो जो बाज़ार वाले आप पान लाओगे और वो कलकत्ता पान नहीं रहेगा, दूसरा पान रहेगा, तो आप उसमें थोड़ा एक आध पत्ता ज़्यादा डाल दीजिए।
फिर पान के साथ साथ हम इसमें दो चम्मच सौंफ यूज़ करने वाले हैं। बारीक वाली सौंफ मैंने यहाँ पे यूज़ की है। फिर इसके बाद हम इसमें Gulkand डालेंगे या गुलाब की पंखुड़ियाँ डालेंगे, जो भी आपके पास है वो आप डालिए उसमें। तो मैं यहाँ पे अराउंड एक टेबलस्पून Gulkand डाल रही हूँ और इसी में चीनी है दोस्तों, इसलिए फिर से चीनी डालने की ज़रूरत नहीं और इसको हमने ग्राइंड कर लिया है। आइसक्रीम में भी चीनी रहती है, इसलिए हमें चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इस paste में हम हमारा जो आइसक्रीम है वो डालेंगे और इसके साथ साथ हम थोड़ा सा दूध इसमें डालेंगे। बस एक क्वार्टर कप दूध डालिए, उससे ज़्यादा नहीं, इतना दूध डालिए और इसको फिर से अच्छे से घुमा लीजिए एक बार मिक्सी में। और दोस्तों हमारा यहाँ पे ठंडा ठंडा PAN SHOT बिल्कुल रेडी है। आप इसे ठंडा ठंडा सर्व कीजिए और आपके सारे मेहमान दोस्त सब बहुत खुश हो जाएंगे क्योंकि इसकी टेस्ट बहुत बहुत अलग है। तो आप लोग ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। डिटेल रेसिपी और मेजरमेंट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन दबाइए अपडेट्स के लिए। Thank you.